पुरश्यमे माप ये बताई कि जोईन किया पहले तो रीजन क्या था जोईन किया मुझे प्रॉब्लम था एंजाइटी की थोड़ा शुगर लेवल बढ़ा हुआ था थोड़ा मेरा LDL बढ़ा हुआ था ये जोईन करने के बाद मैं मुझे इन चीजों से काफी फरक हुआ है क काफी रिलेक्स हों और यदि एक दो दीन योगा नहीं करती हो ना तो मुझे बेचानी महसूस होती है तो योगा से मैंटली फिजीकली इमोशनली काफी स्टॉंग हुई हुआ है एंजाइटी एक्टियों मुझे वन वीट में कम से एक एक दो बार मेरेको अटा था लाइट लेकिन आप मुझे दीरे दीरे स्लीटी हुई है आपके डॉक्टर साब को क्या सजेस्ट कर रहे हैं अभी डॉक्टर साब तो यही बोल रहे है कि आप यह लाइश्टाइप फॉलो कर रहे हो फिल एक यूगास की यूगास की अदर जो आपको वास्ता में योग कराया जाता मेडिटेशन करती हैं तो बना चाहूंगी कि अपनी 24 आवर्स में से वन आवर्स निकालना अपनी बॉडी के लिए अपने लिए अपनी मेंटल हैल्थ के लिए बहुत चाहिंगी है और वो निकालना चाहिए है हरचाहिल को लाइफिस्टाइप अजगल बश्ट होई गई है तो एक सक्सेस को पाने के लिए कहीं ने कहीं आपका एक घंटा आपके सक्सेस के लिए अपने लिए बहुत जरूरी है अपने लिए आपको एक घंटा देना बहुत जरूरी है 24 अर्स मैं से मैं तो मानती हूँ कि बनावर तो देना ही चाहिए बैटरी चार्जिंग है आप एक फॉन भी लोगे 24 घंटे उस फॉन को चलाओगे नहीं चार्ज करोगे तो वो भी डाउन होगा तो इसलिए उसको अपनी शरी पीजिकल एक्टिविटी को रखना बहुत जरूरी है और आप योगास्ली योगा सुसाइटी में वास्ते में आपको कैसा अनुभा हुआ आपका क्या एक्श्पिरेंस रहास तका करते हैं आप लोग अच्छे से टाइम देते हैं अच्छे से मैनेज करते हैं हम लोग भी कोपरेट करते हैं और हम लोग एक्सेप करते हैं चीज को कि हमको यह करना चाहिए जो सामने बोल रहे हैं आप लोग वो फॉलो करते हैं तो मैं तुम ऐसे भी दोंगी कि वहीं करता चाहिए, जोविस घंटे पर एक किंटा अपने पतीना चाहिए. That's really good, good. Thank you.